उत्तर प्रदेश ने इस देश में चौदह फ़ीसदी आबादी वाला मुसलमान तैंतीस परसेंट से ज़्यादा जेलों में बंद है। इसी तरह इनकाउंटर के आंकड़े में देखा जाए तो चौवन फ़ीसदी इनकाउंटर ढाई साल में मुसलमानों के किए गए, सिर्फ़ और उसके बाद जो भी इनकाउंटर किए गए सब के सब दलित, ओबीसी और कुछ विकास दुबे और कुछ एक इक्का दुक्का जो हुए इनकाउंटर जो पुलिस पुलिस या फिर उन आ, आ, उन ग्रुप से द्वारा किए गए जो कि पैसा रुपए लेके किया गया। तो कि ये देखिए, ये तो बहुत सारी बातें आ चुकी हैं और जो उत्तर प्रदेश का जो हाल है किसी से छुपा नहीं है। लेकिन जो जहाँ तक मुझे लगता है कि इस समय जो बात सबसे गंभीर है वो है कि यहाँ पर जिस तरह से प्रदर्शनकारियों को जो सी आंदोलन हो, चाहे इसके पहले भारत बंद हुआ और या फिर इसके जो एस सी एस टी एक्ट के के लिए जो भारत बंद हुआ और या फिर तमाम आंदोलनकारियों पर जिस तरह से एनएसए, गैंगस्टर, गुंडा एक्ट लगाया जा रहा है। सवाल इस बात का है कि लोकतंत्र में सवाल उठाना गुंडा, गैंगस्टर या, या राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा कब से पड़ जाता है, और वो भी जब ऐसे ऐसा व्यक्ति लगा रहा है जो कि योगी आदित्यनाथ, जिनके ऊपर खुद बहुत सारे ऐसे सीरियस ऑफेंस रहे हैं, अगर और उस दौर की मौजूदा दौर की अगर गवर्नमेंटें उन पर चार्जशीट दाखिल कर दिए होती, उनके ऊपर एफ आई आर दर्ज हुए होते, उनके ऊपर कार्रवाई कार्रवाई होती, तो आज वो न सिर्फ एफ आई आर में जब बंद है बल्कि वो वो जेल में होते। और जिस तरह से मोदी को वहां पर गुजरात में कांग्रेस ने स्पेस देकर पैदा किया और इसी तरह से अखिलेश और मायावती का जो जो क्रिया जो तमाम कुकृत्य थे उसका आज हमको ये भोगना पड़ रहा है। दूसरा इस बात को लेकर है कि आज जो दलित, ओबीसी और माइनॉरिटी पे जो पूरा हमला है, आखिर में राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा, आप जब शब्बीरपुर में जो दलितों का की जो के साथ एट्रोसिटीज होती है और एट्रोसिटीज के नाम पर वहां पर जो वहां पर एनएसए लगाया जाता है और ठाकुरों को भी एनएसए लगाया जाता है और ठाकुरों को एनएसए हटा लिया जाता है, नहीं दलितों पर से एनएसए नहीं हटाया जाता है। दूसरी तरफ एससी एसटी एक्ट के नाम पर जो एनएसए लगता है वो दलित आंदोलनकारियों पर पर लगता है। वहीं पर जो इसके बाद आप एनएसए जो देखिए कि जगह जगह पर एनएसए जो लगता है वो वो एनएसए जगह जगह पर आ, सिर्फ और सिर्फ आ, उन लोगों पे लग रहा है, मुसलमानों पे लग रहा है। मतलब कि राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा उत्तर प्रदेश में ढाई तीन साल की गवर्नमेंट में सिर्फ दलित और मुसलमान है। दूसरी तरफ आ जाइए आप इनकाउंटर पे बात कर लीजिए, बड़े आंकड़े तमाम आपके सामने हैं विकास दुबे के बाद। और मैं विकास दुबे की पूरी घटना को मानता हूं कि अगर उन्नीस सौ बयासी के आ, का जो इनकाउंटर, गोंडा इनकाउंटर हुआ था जिसमें केपी सिंह की हत्या हुई थी, उस जिस तरह से वो इनकाउंटर था, ठीक कानपुर का इनकाउंटर कोई विकास दुबे और आ, पुलिस के बीच का इनकाउंटर नहीं था, ये पुलिसिया गैंगवार थी जिसमें भी विनय तिवारी जो पीछे 200 मीटर पे थे, आखिर में 200 मीटर पे थे तो वो और उनका मिश्रा से झगड़ा था तो विकास दुबे ही सिर्फ़ गोली चलाएगा, विनय तिवारी नहीं गोली चलाएँगे। विनय तिवारी को क्यों नहीं हत्या का हत्या की इस, इस दृष्टिकोण से बात करते हैं, जिस तरह से 1982 में केपी सिंह के एनकाउंटर में हमने देखा, ठीक उसी तरह से पूरा का पूरा ओबीसी, दलित और मुसलमान ही उत्तर प्रदेश में सिर्फ़ अपराधी हैं। आप योगी आदित्यनाथ बोलते हैं कि ठोक दो, बदला दो, फैसला ऑन द स्पॉट करते हैं। अगर तमाम रूप से देखा जाए कि ठोक दो, बदला दो, फैसला ऑन द स्पॉट, तो क्या उत्तर प्रदेश में जो तमाम कानून बने हैं, दलित, ओबीसी, मुसलमान, जो वंचित तबका जिसका शोषण उत्पीड़न हुआ है, उसके उसके लिए बने थे कानून की उनको किस तरीके से हम मजबूती देंगे। आज सबसे ज्यादा अपराधी के नाम पर आप मारते हैं दलित, ओबीसी, मुसलमान पर। आप उसमें भी देखिए जो जिनको क्रिमिनल कास्ट अंग्रेजों ने कहा, चाहे पासी, चाहे यादव, चाहे राजभर, आज ये सरकार मनुवादी एजेंडे पे, ब्राह्मणवादी एजेंडे पे ये कर रही है। दूसरा कि आप, मैं गैंगस्टर की बात, आप, आप तमाम सीए आंदोलनकारी आप देखिए कि लखनऊ में सीए आंदोलन, इसके पहले अड़सठ बंद करें, अड़सठ अड़सठ जो आंदोलनकारी थे जो गुंडा एक्ट लगाया गया फरवरी में, इसके बाद अभी हसनगंज ने पंद्रह पंद्रह लोगों के ऊपर लगाया गैंगस्टर, इसी तरह से कैसरबाग ने गैंगस्टर लगाया अठारह लोगों के ऊपर, बाईस लोग मऊ में गैंगस्टर लगाया, कानपुर में ग्यारह लोगों के ऊपर गैंगस्टर लगाया। तो क्या गैंगस्टर आंदोलन कब से गैंगस्टर हो गया? और आंदोलन अगर गैंगस्टर होता है, गैंग गैंग चला रहा है आदमी, लोकतांत्रिक आधार पर लोकतंत्र में हमको, हम कह रहे हैं, हम इस बात को एकदम आज भी स्वीकारते हैं कि भारत में नागरिकता के नाम पर जब भी कोई हमला होगा, दलित, ओबीसी, मुसलमान, आदिवासी के सवाल पर हम खड़े होंगे, पूरा भारत बंद होगा, क्योंकि हम इस देश के, हम इस देश के नागरिक हैं और इस हमारे नागरिकता पे हमला होगा तो हम इस भारत को बंद कर देंगे। और हम आज भी कर रहे हैं इस लिहाज से, और ये कोई क्राइम नहीं है, ये हमारा डेमोक्रेटिक राइट है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो संविधान में हमें अधिकार दिए उसके तहत किया किया है। और आप देख लीजिए, अब लॉकडाउन हुआ है, लॉकडाउन के नाम पर पूरे देश में इमरजेंसी इन्होंने कायम कर दिया है। आप अभी विक्रम सिंह ने एक, एक जो है पीआईएल जो है सुप्रीम कोर्ट में किया था कि तेईस मार्च से लेकर तेरह अप्रैल तक सत्रह हजार से अधिक एफआईआर दर्ज हुए थे और जिसमें अड़तालीस हजार लोगों के खिलाफ उसमें मुकदमे दर्ज हुए थे। अब आ जाइए, बात कर लीजिए कि अड़तालीस हजार लोगों पर मुकदमा दर्ज हुआ, पुलिस ने किसको किसको पीट कर मार डाला? लखीमपुर में किसको पीट कर मारा? उस दलित, उसको कौन आत्महत्या किया? दलित ने आत्महत्या किया। रिजवान नाम के जो अंबेडकर नगर में जिसको पीट कर पुलिस ने मारा वो कौन था? मुसलमान था। बारह बहराइच में जो जिसको कबाड़ी वाले को पीट करके मारा डाला और पुलिस के सरपरस्ती में मारा गया, ब्राह्मण लोगों ने मारा, वो कौन था? मुसलमान था। अंबेडकर नगर में एक लड़का पीट के मारा। आप पूरे देख लीजिए, ओनली वन लॉकडाउन में अगर देखा जाए सबसे ज्यादा दलितों और मुसलमानों की स्टेट द्वारा मॉब लिंचिंग हुई और जहां स्टेट नहीं रहा वहां पर इन्होंने दंगे भड़का के किए। अब अब आप सिंपल देख लीजिए, अभी मैं एक चीज छोटा सा आंकड़ा मैं अभी मैं आपको बताऊं कि आजमगढ़ जो एसपी, आजमगढ़ एसपी ने जो कहा है कि इन्होंने कहा है कि 310 लोगों पे अपराधियों पर ये गुंडा एक्ट की तहत कार्रवाई कर रहे हैं।
तीन सौ छियासी पे गैंगस्टर कर रहे हैं, दो सौ लोगों के खिलाफ इन्होंने हिस्ट्री सीट खोलने का दावा किया है, बयालीस हजार लोगों के इन्होंने चालान काट दिए। आप बताइए, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि उत्तर प्रदेश की जेलें खाली की जाएं, एक लाख चार हजार यहाँ पर कैदी हैं, अट्ठावन हजार लोग जो है यहाँ की जेलों की कैपेसिटी है, खाली करने के लिए कहा था, आपने तेरह हजार लोगों को वन वन खाली किया। और, और, और इस, इस देश में, उत्तर प्रदेश में, इस देश में चौदह फीसदी आबादी वाला मुसलमान तैंतीस परसेंट से ज्यादा जेलों में बंद है। और मैं बता रहा हूं कि जिस तरह से यहाँ पर इसी तरह इनकाउंटर के आंकड़े में देखा जाए तो चौवन फीसदी इनकाउंटर ढाई साल में मुसलमानों के किए गए सिर्फ, और उसके बाद जो भी इनकाउंटर किए गए सब के सब दलित, ओबीसी और कुछ विकास दुबे और कुछ एक इक्का दुक्का जो हुए इनकाउंटर जो पुलिस, पुलिस या फिर उन, आ, आ, उन ग्रुप से द्वारा किए गए जो कि पैसा रुपए लेके किया गया। तो मतलब इस बात का बहुत क्लियर कट है कि आप लॉकडाउन के नाम पर दलितों, ओबीसी, मुसलमान, आदिवासियों की हत्या का प्रपंच रच रहे हैं। और आप लॉकडाउन में आपने कहा कि घंटाघर से आंदोलन उठ जाए, अलीगढ़ से उठ जाए, संभल से उठ जाए, सबने आपको माना। हम मानते हैं कि कोरोना एक वैश्विक महामारी है, आज हमारे मजदूरों को आपने पलायन करने को मजबूर कर दिया। ये वही तबका है जो, जो ओबीसी और दलित का तबका जो एनपीआर में जिसको जाना था और जिसको नहीं एहसास था। और आज आपको इस बात की चिंता नहीं हो रही है कि मजदूर आया है, उसको खाने को रहेगा नहीं, पीने को रहेगा। आप क्या कर रहे हैं कि जगह जगह गैंगस्टर, गुंडा और एनएसए के तहत कार्रवाई कर रहे हैं। ये कार्रवाइयां साफ बता रही हैं कि आपने इमरजेंसी लगा दिया है और इस इमरजेंसी का आप दुरुपयोग कर रहे हैं और इस इमरजेंसी के नाम पर आप तमाम तरह के वो प्रपंच कर रहे हैं जिसको आप कर सकते हैं। अब आप देख लीजिए कि जो, अब आप देख लीजिए कि जो, आ, जो क्या कर रहे हैं, हेलो हेलो,
जी बोलिए
हाँ, सुन पा रहे हैं।
हेलो, हाँ मेरी आवाज आ रही है ना आपको?
राजीव साहब जी, सुन रहा हूँ, सुन रहा हूँ जी, आ रही है, आ रही है।
हाँ, अब अब देखिए मैं आ, आ, अब जो इन्होंने अभी जो योगी आदित्यनाथ ने आ, कहा है कि जिस तरह से ये कार्रवाई इन्होंने कहा, तो जब आंदोलन ये घंटा घर का चल रहा था तो ये लोग कह रहे थे कि सीए आंदोलनकारी कोरोना से भी ज्यादा खतरनाक है, और ये पूरा का पूरा सुप्रीम कोर्ट भी हमारे खिलाफ है। सुप्रीम कोर्ट के दो दो बार इस लॉकडाउन में बोल चुका है कि हम क्या कहते हैं कि आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है, आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है। आपको तो कह देंगे कि इस देश के जो ओबीसी, दलित, आदिवासी इस देश के नागरिक भी नहीं है, ये बोल सकता है ये सुप्रीम कोर्ट जो है। मुझे लगता है कि हमको मौजूदा दौर को देखते हुए हम लोगों को एक जो ये नागरिकता के नाम पर जो संकट है, ये संकट सिर्फ मुसलमानों के सामने नहीं है, ये सीए से मुसलमानों के खिलाफ एक, एक पॉलिटिकल इनका इंस्ट्रूमेंट रहा है। लेकिन इस देश में नेहरू के समय में भी काका कालेलकर की जो रिपोर्ट आई उसमें उसमें सत्तर परसेंट जो ओबीसी था, आज, आज मंडल कमीशन के बाद सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन और बारह परसेंट उसको नौकरियों में अधिकार है।
Rajeev sir
कल की डेट में ओबीसी पर भी हमला है, दलितों हमला है।
Rajeev sir
हमारा सुप्रीम कोर्ट ने सत्रह हजार आदिवासियों को जल जंगल जमीन से बेदखल करने की बात की। हमको एक इसका जवाब एक मजबूत जन आंदोलन होगा और मैं इसी के साथ अपनी बात समाप्त कर रहा हूँ।
Rajeev sir.